नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका हमारो राजस्थान में। रुख करेंगे राजस्थान की तमाम खबरों की तरफ। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने भीलवाड़ा के अतिरिक्त कमिश्नर जीएसटी को एक दलाल के साथ चार लाख रुपए रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। और राजस्थान में लगातार घूसखोर अफसरों की पोल खोलने के साथ ही एक बड़े टैक्स चोरी रैकेट का खुलासा भी हुआ है। दरअसल भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने भीलवाड़ा के अतिरिक्त कमिश्नर जीएसटी को एक साथ और एक दलाल के साथ चार लाख रुपए रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया। और वहीं टैक्स चोरी की इस मिली भगत में उदयपुर निवासी भीलवाड़ा में पोस्टेड एक और अधिकारी को दो दलालों के साथ गिरफ्तार किया गया है। और वहीं स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम के अनुसार उदयपुर और भीलवाड़ा में कार्रवाई के दौरान उन्होंने कर विभाग से जुड़े दो अधिकारियों सहित कुल पांच लोगों को गिरफ्तार किया। और इसमें एडिशनल कमिश्नर मोहम्मद हुसैन अंसारी और भीलवाड़ा के वाणिज्य कर अधिकारी दिनेश टेलर शामिल है। और एसीबी टीम ने बताया कि अंसारी को उनके उदयपुर स्थित घर से रिश्वत राशि के साथ गिरफ्तार किया गया और इस दौरान दलाल नीलेश अग्रवाल भी वहीं मौजूद था। और मिली जानकारी के अनुसार अभी आरोपियों के उदयपुर और भीलवाड़ा स्थित आवासों और अन्य ठिकानों पर तलाशी जारी है। रूस और यूक्रेन के बीच लगातार पांचवें दिन भी जंग जारी। जंग के हालातों के बीच मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने यूक्रेन और कीव और खार्किव में फंसे छात्र छात्राओं से वीडियो कॉल पर बात की है। और वीडियो कॉल पर मेडिकल छात्रा डॉक्टर श्रद्धा ने सीएम को वहां की विकट परिस्थितियों के बारे में जानकारी दी और गहलोत सभी बच्चों की सकुशल वतन वापसी की उम्मीद जताई है। और उन्होंने कहा कि मैं इस संबंध में विदेश मंत्रालय से भी बात कर रहा हूं। और सीएम ने आगे कहा कि इन सभी बच्चों की बेहतर देखभाल के लिए कीव स्थित भारतीय दूतावास में defence attache commander Sandeep Deshmukh से भी फोन पर बात की गई है। और उन्होंने आगे कहा कि सीएम को वर्तमान स्थिति से अवगत भी कराया और सीएम ने देशमुख से निवेदन किया कि वो सभी बच्चों के संपर्क में रहकर उनकी हिम्मत बढ़ाते रहें। और गहलोत ने यूक्रेन में फंसे देश और प्रदेश के विद्यार्थियों की शीघ्र और सुरक्षित वतन वापसी के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र भी लिखा है। और उन्होंने पीएम से आग्रह किया कि विद्यार्थियों को भारत लाने के लिए केंद्र सरकार यूक्रेन की सरकार से संपर्क करे, जिससे पोलैंड और रोमानिया से होकर विद्यार्थियों को भारत आने के लिए सुरक्षित मार्ग मिल सके। और सीएम ने अपने पत्र में यूक्रेन में फंसे छात्र अजय सिंह से फोन पर बातचीत का उल्लेख करते हुए उन्होंने कहा कि वहां से एक साथ निकलने के लिए विद्यार्थियों को रोमानिया और पोलैंड से सुरक्षित मार्ग नहीं मिल पा रहा है और सरकार के अधिकारियों को वहां फंसे बच्चों और उनके परिजनों से ये संदेश मिल रहे हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने राजस्थान के एक ट्रायल कोर्ट को आदेश दिया है कि चेक बाउंस के एक मामले में आपराधिक कार्रवाई फिर से शुरू की जाए। और वहीं शीर्ष अदालत ने कहा कि चेक इस टिप्पणी के साथ वापस हो गया था कि संबंधित खाता फ्रीज है। और वहीं मुख्य न्यायाधीश एनवी रमन और न्यायाधीश ए एस बोपन्ना और हिमा कोहली की पीठ ने यह आदेश राजस्थान हाईकोर्ट के एक फैसले के खिलाफ दाखिल की गई याचिका पर सुनाया। और वहीं हाईकोर्ट ने मामले में आपराधिक कार्रवाई खारिज कर दी थी और सुप्रीम कोर्ट ने इस दलील को मानने से इनकार कर दिया कि प्राकर में लिखित अधिनियम की धारा 138 के तहत आरोपी के खिलाफ कोई मामला नहीं बनता। और बैंक मैनेजरों ने स्पष्ट रूप से कहा है कि ऐसा कोई खाता बैंक में नहीं खुला था। और वहीं पीठ ने कहा कि हैरत की बात है कि एक और बैंक मैनेजरों ने गवाही दी कि ऐसा कोई खाता बैंक में नहीं खुला। और वहीं दूसरी ओर प्रतिवादी की ओर से अपीलकर्ता के पक्ष में आहरित चेक को खाता फ्रीज की टिप्पणी के साथ लौटा दिया गया था। और वहीं हाईकोर्ट के आदेश को रद्द करने के साथ आदेश में ट्रायल कोर्ट को ये निर्देश भी दिया गया कि वो मामले की सुनवाई फिर से शुरू करे और इसे कानून के अनुसार तेजी से और संभव हो तो छह महीने की अवधि के भीतर ही समाप्त किया जाए। और वहीं पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा के बयान पर बीजेपी ने पलटवार किया है और बीजेपी प्रवक्ता और विधायक रामलाल शर्मा ने पलटवार करते हुए कहा कि विवादित बयान देना डोटासरा की आदत बन चुकी है। और गोविंद सिंह ने आरएसएस को डसने वाला सांप बताया और इस बयान को लेकर बीजेपी प्रवक्ता ने पलटवार करते हुए कहा कि डसने वाला सांप आप और आपकी सरकार है, जिन्होंने रीट भर्ती परीक्षा में धांधली करके 26 लाख परिवारों को डसने का काम किया है। तो वहीं रामलाल शर्मा ने आगे कहा कि आप जैसे सरकार ने नुमाइंदों ने जीत के अभ्यर्थियों का भविष्य अंधकार में डालने का काम किया और बीजेपी और आरएसएस 26 लाख परिवारों को संस्कार बनाने का काम कर रही है। और उन्होंने कहा आने वाले समय में प्रदेश की जनता कांग्रेस को जवाब जरूर देगी।